नमस्ते दोस्तों आज हम बात करेंगे डाइबिटीज के घरेलू इलाज की गौार पाठा जिसे अलोवेरा भी कहते हैं डाइबिटीज के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है दाइविटीज की घरिलू दवा बनाने के लिए एलोवेरा का जल यानि की एलोवेरा का गूदा निकाल कर काम में लेना होगा गौार पाठा या एलोवेरा आजकल बजार में सबजी की दुकानों और जूस की दुकानों पर भी बहुत असारी से मिल जाता है एलोवेरा का जेल निकालने के लिए एलोवेरा की एक पत्ती का एक छोटा टुकड़ा काट लीजिए इस टुकड़े के दोनों तरफ जो काटे हैं इनको चाकू से हटा दीजिए फिर एक तरफ से इसका छिलका पूरी तरह से हटा दीजिए अब आपको aloe vera gel दिखाई देने लगेगा, इस gel को आप चाकू की हल्प से निकाल लीजिए, आपको एक कटोरी में एक चमच aloe vera gel लेना है, अगर आपने ज़्यादा मातरा में aloe vera gel निकाल लिया है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं और अगले दिन काम में ले सकते है अब इस एक चमच aloe vera gel में आपको तेज पत्ता पाउडर और हल्दी पाउडर मिलाना है, तेज पत्तो को पीस कर इनका पाउडर बना कर रख लीजिए, आपको तेज पत्ते के इस पाउडर की एक चोथाई चमच इस एक चमच aloe vera gel में मिलानी है, साथ ही हल्दी पाउडर की एक चोथाई छोटी चमच इसमें अच्छी तरह मिला लीजिए। इसे आप सुबह के समय सो कर उठने के बाद फ्रेश हो कर खा लीजिए। ऐसी ही एक और डोज शाम के समय या रात को बना कर ले लीजिए। डाइबिटीज की इस घरेलू दवा को हर रोज दिन में दो बार आपको लेना है। इसको लेने पर बलड में शुगर के मातरा तुरंत कंट्रोल होने लगती है। डाइजेशन सिस्टम ठीक होने लगता है। इंसुलिन बनने और उसके शरीर में सही मातरा में पहुंचने की क्रिया भी ठीक होने लगती है। दो से तीन हफ़तों में ही डाइबिटीज ना के बराबर रह जाती है। आप इस उपचार को लगतार तब तक यूज़ कर सकते हैं जब तक की डाइबिटीज ठीक ना हो जाए।